नमस्कार दोस्तों, आपने किन्नर को शादी ब्याह जैसे कार्यक्रोमों में शिरकत करते देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी किन्नर की शादी देखी है? अगर नहीं, तो हम आपको इस वीडियो में किन्नर की मेरिच से जुड़े कुछ रोचक बाते बताने वाले हैं। अहाँ पर तमिल नवश की पहली पूरण मासी को किन्नरों के विभा का उद्सव शुरू होकर 18 दिनों तक चलता है। सत्रवे दिर, ये अपने भगवान एरावन के साथ ब्याहर चाते हैं। विभा में दुलहन सोला प्रकार की श्रिंगार करती है और एक किन्नर सायोगी दुलहन बनी किन्नर की सिंदूर से मांग भी भरता है। और अगले दिन सारा श्रिंगार उतार कर विद्वा की तरह शोक बनाते हैं। बाकी की जानकारी देने से पहले ये बता देते हैं के भगवान एरावन कौन है और इनसे ही किन्नर का विभा क्यों होता है। बता दे के भगवान अर्जुन और नाग कन्या उलूपी की संतान है। भगवान एरावन जिने आरावन के नाम से भी जाना जाता है। पौरानिक मानिता के अनुसार भगवान कृष्ण ने स्री का रूप धारण कर नाग राजकुमार एरावन से शादी की थी विल्लुपूरम जिले के इस गाउ में एरावन की पूजा कुन्थादवार की रूप में होती है हजारो किन्णर एरावन के दुल्हन के रूप में शादी समहरों में शिरकत करती हैं और मंदिर के पुजारी से उनकी गर्दन में कलावा बनधहाती हैं और फिर विभा के बाद जशन मनाय जाता है और उसके बाद इनके भगवान एरावन को पूरे शहर में घुमाते हैं फिर भगवान की मूर्ती को तोड़ दिया जाता है इसके साथ ही किन्नर अपना श्रंगार उतार कर एक विदवा की तरह विलाप करने लगती है जानकारी के लिए बतादें के किन्नर के विवा की ये परंपरा महाभारत से शुरू हुई थी महाभारत के युद्ध में हिस्सा लेने से पहले पांडवों ने मा काली की पूजा की और पूजा के बाद इने एक राजकुमार की बली देनी थी बली के लिए कोई राजकुमार तयार नहीं हुआ, मगर एरावन तयार हो गया लेकिन उसकी एक शर्ट थी, कि वो बिना शादी किये बली पर नहीं चड़ेगा अब सवाल ये था कि ऐसे राजकुमार से कौन शादी करता, जिसको अगले दिन ही मरना है तब भगवान कृष्ण ने इस समस्या का समाधान निकाला श्री कृष्ण स्वयम मोही नी रूप धारण करके आ गए और उन्होंने इरावन से विभा किया अगले दिन सुभा इरावन की बली दे दी गई और श्री कृष्ण ने विधवा बनकर विलाप किया इस घटना को याद करके ही किन्नर एक दिन के लिए विभा करते हैं और अगले दिन विधवा हो जाते हैं कुण्डली टीवी डेस्क से दिक्षा गुपता की रिपोग की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकोन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद